डाउट्रेंट पे किजिए अपने सारे गवर्मेंट एक्जाम सी त्यारी, सीखे नियू टिप्स और सफाया करे अपने सारे मैट्स डाउट्स का, डाउनलोड किजिए डाउट्रेंट आप भी है फिर वाट्साप किजिए अपने डाउट्स 840-400-400 पर Question is, when a number when divided by 114 leaves a remainder 21, if the same number is divided by 19, find the remainder. Okay, तो हमें देखिए, एक number find out करना है, जिसको अगर हम divide करना है 114 से, तो हमें remainder मिले 21, और अगर same number, जिसको हम denote करना है capital N से, अगर उसको हम divide करना है 19 से, तो remainder क्या मिलेगा, ठीक? तो देखिए, division algorithm के according यह हम जानते हैं कि divide end, जिसको हम divide करना चाहते हैं, वो equal होता है divisor n, जिससे divide करना है, multiply by quotient, plus remainder, ठीक? तो पहले हम divide करें 114 से, तो यह हो जाएगा इसके divisor, so capital N is equal to 114, multiply by quotient, quotient given नहीं है, तो हम से suppose कर लेते हैं k, plus remainder क्या हैगा 21, ठीक? तो capital N की value हो जाएगी 114 into k, k plus 21, ठीक है, तो इस 114 को अगर बिरेक करें, तो हम उसको ले सकते हैं, 19 into 6 into k plus 21 को ले सकते हैं, 19 plus 2, ठीक है, तो यहां से 19 common लेंगे, first two terms है, so 19 common लेंगे, तो remaining 6 k plus 1 plus 2, तो यह number है capital N, ठीक, अब यह जो number है N, capital N, यह होए है in the form, कि अगर हम इसक 19 से divide करेंगे, तो देखिए, suppose कीजिए कि यह divided है, और यह इसका divisor है, अगर इसका 19 से divide करेंगे, तो यह हो जाएगा इसका question, और यह हो जाएगा इसका remainder, और हम से ही पूचा किया था, कि अगर हम same number capital N को, अगर divide करें 19 से, तो remainder क्या बचना चाहिए, remainder बचेगा उसका 2, so therefore the required number is 2, so the required remainder is 2, so this is the answer.